राज्यसभा चुनाव से पहले गुजरात congress के विधायकों की खरीद फरोख्त के डर से प्रदेश के आबू रोड स्थित एक होटल में शिफ्ट किया गया है। इस पर उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने निशाना साधा है। राठौड़ ने कहा कि एको Rajasthan में सारे होटल्स और मॉल्स बंद थे। ऐसी परिस्थितियों में राज्य सरकार ने किन अधिकारों का उपयोग करते हुए 48 घंटे पूर्व होटल खुलवाया और होटल में विधायकों की बाड़ेबंदी कराई। उन्होंने कहा कि प्रदेश में सरेआम Rajasthan महामारी अधिनियम का उल्लंघन हो रहा था, जिस पर जागरूक लोगों ने जब एफआईआर दर्ज कराने की बात कही तो उनकी एफआईआर दर्ज नहीं की गई।
पूरे देश के अंदर congress का कुनबा बिखर रहा है। congress अपने कुनबे, बिखरते कुनबे को रोकने के लिए बाड़ाबंदी कर रही है और बाड़ाबंदी में सहयोग करने के लिए पॉलिटिकल टूरिज्म का केंद्र बन गया Rajasthan. Rajasthan की सरकार अपने प्रभाव और अपने संसाधनों से सारे नियमों और कायदों को दत्ता बताकर 48 घंटे पहले एक होटल को सिरोही के जिले में खुलवाती है और उसके बाद उसमें 50 लोग आके निवास करते हैं, जबकि पूरे Rajasthan के होटल बंद है, मोटल्स बंद है। आपदा के लिए जो अभी अध्यादेश निकाला है Rajasthan की सरकार ने, उसकी धज्जियाँ उड़ती है। आपदा प्रबंधन निरोधक अध्यादेश की धज्जियाँ उड़ती है। और जब हमारे कार्यकर्ता एफआईआर लेकर जाते हैं तो ऑनलाइन एफआईआर दर्ज करने वाली ये congress और इस, इस सरकार के नुमाइंदों के कारण पुलिस के अधिकारी भी बगलें झांकने लगते हैं। मैं समझता हूं कि कथनी और करनी में इतना अंतर पहले कभी दिखाई नहीं दिया जो आज सामने है।